etf exchange trade fund. अब एक्सचेंज ट्रेड फंड ऐसा फंड है ना कि अगर आपने अपना सौ रुपये लगाया है तो साल का तीस परसेंट मतलब तीस रुपये आप आसानी से कमा लोगे और विदाउट रिस्क के। ऐसा नहीं है कि अब नीचे जा रहा है ऊपर जा रहा है, इसके नीचे जाने की क्षमता मतलब फॉल डाउन मतलब शेयर गिरने के चांसेस बहुत कम होते हैं। यहाँ तक कि जब मार्केट क्रैश भी होगा तो बहुत कम, मतलब दस या पाँच परसेंट ऐसे गिरते हैं ये सब etf. और मैं ये आपको पूरा प्रैक्टिकली समझाऊंगा। सबसे बड़ी बात है, अगर आप सोचिए आपको मालूम चल जाए कि ये शेयर बढ़ेगा बढ़ेगा और आपने अगर उसमें मान लो एक लाख रुपए ही लगा दिया, आपको साल के तीस हज़ार रुपये मिल गए बिना किसी रिस्क के, कितनी बड़ी बात हो सकती है। लेकिन वीडियो में मैं पूरा बताऊंगा कि पैसा कहाँ etf में invest करना है और किस etf में invest करना है, ये खुद भी आप ज़रूर समझिएगा। और खुद मैं तो बोलता हूँ अपने एडवाइज़र से, जो आपके सलाहकार हों, एडवाइज़र हों, जो फाइनेंशियल एडवाइज़र हों, उनसे भी ज़रूर सलाह मशवरा करें और मेरी बात समझे, लेकिन अपने दिमाग से भी काम करें और सोचे समझे। बाकी मैं etf के बारे में बताने वाला हूं, क्योंकि etf से मैंने भी प्रॉफिट निकाला है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। तो आइए अब समझते हैं etf होता क्या है। देखो, etf mutual fund दोनों सेम है, लेकिन जहां पर etf होता है, etf थोड़ा सा मुझे एडवांस लगता है म्यूचुअल फंड की अपेक्षा, और मैं भी इस पे invest करता हूं। देखो, दोनों पे एसआईपी और लमसम दोनों तरीके से आप invest कर सकते हो दोनों में। लेकिन जब हम म्यूचुअल फंड पे invest करते हैं तो वहाँ पर जो बैकएंड में लोग होते हैं वह पैसा आपका इंटर और एग्जिट करते हैं स्टॉक मार्केट में, और उसका प्रॉफिट आपको शाम को इवनिंग में नज़र आता है या दूसरे दिन नज़र आता है, जबकि etf में ऐसा नहीं है। etf में जो, जो शेयर हम लेते हैं वो शेयर क्या होता है कि हमें दिखाई देता है, उसका बढ़ता बढ़ता घटता क्रम दिखाई देता है, और जब चाहे हम ऑनलाइन मार्केट में उसको etf को सेल कर सकते हैं और पैसा अपना ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये अंतर होता है मेनली etf और म्यूचुअल फंड का। अब सबसे पहले लोग पूछते हैं कि म्यूचुअल फंड पे invest करना अच्छा होता है कि etf में। देखो, मैं बोलता हूँ हमेशा कि etf थोड़ा सा एक एडवांस थिंग्स है मेरे ख्याल से, अगर देखा जाए तो म्यूचुअल फंड की अपेक्षा आपको दोनों भी invest करना चाहिए, क्योंकि देखो क्या होता है, कुछ चीज़ें ऐसी अफसोस ना हो कि मैंने काश इसमें भी invest किया होता, तो ऐसा अफसोस आपको ना हो। और मैं लास्ट की वीडियो में आपको एक ऐसा etf बताने वाला, दो etf बताऊंगा आपको इतना अच्छा, जो कम दाम के हैं और आगे चल के बहुत लंबा प्रॉफिट देने वाले हैं। और कुछ मैं etf की खराबी बताऊंगा, जो खराबी मैं बताऊंगा आपको ना, ध्यान से सुनना इस खराबी को, क्योंकि अगर आपने इस बात को नहीं समझा तो आप बहुत बड़ा नुकसान कर दोगे इन फ्यूचर में अपने भविष्य के साथ, जो पैसा आपने जमा किया होगा।
ये बात तो ध्यान समझना। बाकी मैं आपको बोलना चाहूँगा कि आप etf में invest कर सकते हैं। अब सबसे बड़ी बात आती है कि etf में invest kaise kare। देखो, etf बहुत टाइप के होते हैं, ऐसा नहीं होता। etf का कम्युनिटी मार्केट होता है, स्टॉक मार्केट होता है, गोल्ड का मार्केट भी है, आप बहुत सारे मार्केट होते हैं उसके, मतलब हो सकते हैं, उसके इंडेक्स बहुत सारे हो सकते हैं। अब देखो, जैसे मान लो एक आ, मारुति कार का ऑफिस है या मारुति कार जो बेचती है, उसी तरह उस टायर किसी और कंपनी से लाती है, ग्लासेस कहीं और से बनवाती है और एक कार का पूरा मैन्युफैक्चरिंग करती है। सेम लाइक etf होता है। etf क्या है? मान लो मैंने एक फार्मा कंपनी का etf बनाया। अब मैंने फार्मा कंपनी के etf का दाम बीस रुपये है, एक इक्विटी का दाम, एक शेयर का दाम बीस रुपये है। लेकिन जब आप बीस रुपये का एक शेयर खरीदते हो तो वो बीस कंपनी में डिस्ट्रीब्यूट होकर फार्मा के बीस कंपनी में, या सन फार्मा हो या लिंकेड कंपनी हो, जो भी उनकी कंपनियां होती है फार्मा की, उन बीस कंपनियों में जाके शेयर वहाँ मतलब जाके बाय होता है और शेयर होल्डिंग होकर एक इंडेक्स बनकर आप खरीद पाते हो। मतलब अगर आप मान लो अगर आप एक ऑटो का etf खरीदते हो तो ये आप सोचते हो कि ऑटो का ई ऑटो का etf खरीदा मैंने बीस रुपये का मान लो, अभी तो ऑटो का जो etf है महंगा है, सौ अस्सी रुपये का आ रहा है, लेकिन सपोज that मान लो, अच्छा मान लो सौ रुपये का etf है, तो सौ रुपये का एक etf मान लो आपने फिर टाटा मोटर में invest कर दिया, मान लो आपने मारुति के गाड़ी पे invest किया है, आपने उसको टायर में invest किया, जेके टायर में invest किया है, सौ रुपये आपने दस कंपनियों में invest किए हैं। उस तरह होता है etf। एक बहुत बड़ा, अगर फूल का गुल नहीं बोलते हैं, फूल का एक गुलदस्ता हो, उसमें बहुत सारे फूल होते हैं, उसी तरह बहुत सारे स्टॉक होते हैं और एक इंडेक्स बन के आपको मिलता है जिसको हम बोलते हैं etf। अब चलो मैं आपको स्क्रीन पर आता हूँ और कुछ खास चीज़ें समझाता हूँ और आपको बताऊँगा कहाँ पर आपको एग्जिट भी करना है, ठीक है, इंटर कहाँ पर करना है और एग्जिट कहाँ करना है। दोस्तों अभी जो आप देख रहे होंगे स्क्रीन है जहां पर मैं आपको बताने वाला हूं etf के बारे में। अभी आपको etf दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन में। अब देखिए यहाँ पर जहाँ मार्किंग दिखाई दे रहा है etf, यहीं से हम etf बाय करेंगे। ये भी एक तरह का इक्विटी फंड समझ लो, जिस तरह हम बाय करते हैं उस तरह बाय करेंगे। हम सिंपली etf पे क्लिक करते हैं, हम etf पे जाते हैं और यहाँ पर दिखाई देता है आपको etf। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर etf की कैटेगरी भी आ जाती है। मैं एक बात हमेशा बोलता हूँ, समझा रहा हूँ etf के बारे में। मान लो सिंपल मैं पहले etf क्लिक करता हूँ, देखो यहाँ फिफ्टी बीस लिखा है, निफ्टी फिफ्टी।
आप चाहे निफ्टी फिफ्टी लेते हो या निफ्टी फिफ्टी का बीस लेते हो, जैसे जैसे वो ऊपर की तरफ जाएगा आपको प्रॉफिट होने लगता है। अब बात समझो, यहाँ पर फ्यूचर में आने वाले कल में निफ्टी ऊपर जाएगा ही जाएगा। और निफ्टी फिफ्टी देखो, एक दो कंपनियाँ लॉस में जा सकती हैं, लेकिन पूरी कंपनियाँ भारत की लॉस में नहीं जाएंगी, ठीक है। तो इस तरह क्या होता है कि लॉसेस के चांसेस कम हो जाते हैं, इसी बेस पर etf कार करता है, ठीक है। तो अब हो क्या रहा है, निफ्टी फिफ्टी अगर अगर आप खरीदना चाहें तो आप खरीद सकते हैं। देखो निफ्टी फिफ्टी, निफ्टी की तरह ये अपना जो इसका चार्ट है आपको दिखाई देगा कुछ कुछ, और आपको समझ आएगा कि निफ्टी की तरह आप कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पर देखना बाय, देखो यहाँ पर इतने लोगों ने बाय किया है, आपको दिखाई दे रहा होगा, इतने लोगों ने भी सेल कर रखा है। दोस्तों एक बात बताना चाहता हूँ आपको कि मैंने इस वीडियो में बोला कि <clears throat> लास्ट में बता दूंगा आपको कि कहाँ पर जाकर एंड कर देना। etf में एक बहुत बड़ा खराबी है, मैं बताऊंगा आपको लास्ट में। ये जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप जब इनकम के लिए आगे बढ़ते हो ना तो एक पोजीशन होता है जहाँ etf को कट कर दो मेरे ख्याल से। अब देखो सबसे बड़ी यहाँ पर देखो, अब मैं सबसे पहले etf के कैटेगरी पे जाता हूँ तो यहाँ देखो एंजल वन का प्रोफाइल है। अब यहाँ पर मैं क्लिक करूँ तो देखो यहाँ पर बहुत सारे सेक्टर होंगे, equity sector, gold, silver, डेप्ट, smart beta and global. देखो इक्विटी में वो सब होते हैं, जैसे इक्विटी में क्लिक करेंगे ना तो निफ्टी बीस, आईसीआई, मिड कैप, ये सब एक निफ्टी के या को बहुत सारे अच्छे अच्छे स्टॉक से मिलके बने होते हैं। सेक्टर वाइज फार्मा भी हो सकता है, बैंक हो सकता है, पीएसयू बैंक हो सकता है, ये सब बने हुए सेक्टर है जिसमें आप चाहे तो invest कर सकते हैं, just like mutual fund. But एक कंडीशन है कि इसे कभी भी आप बेच सकते हैं और इसे चार्ट पर हमेशा देख सकते हैं। देखो गोल्ड एंड सिल्वर ऐसा होता है ना कि गोल्ड सिल्वर बहुत ज़्यादा बढ़ता नहीं है, बहुत धीरे धीरे बढ़ता है, लेकिन ये जल्दी फ्लो डाउन नहीं होगा, जल्दी इसका मार्केट गिरता नहीं है। तो जब आप परचेज करते हो तो उसके जो रिस्क कैपेबिलिटी होती है बहुत कम होती है। और जैसे ही आप इसको जब भी लो तो पाँच, चार पाँच साल के ऊपर के लिए लो, हमेशा मैं बता दे रहा हूँ गोल्ड सिल्वर को। अब देखो डेप्ट है, स्मार्ट बीटा। स्मार्ट बीटा क्या होता है, आजकल स्मार्ट बीटा बहुत वीडियो भी देखा होगा और आपको समझ आ रहा होगा स्मार्ट बीटा क्या है। बहुत लोग पूछ जाते हैं स्मार्ट बीटा स्मार्ट बीटा, लेकिन एक्चुअल में है क्या स्मार्ट बीटा। स्मार्ट बीटा देखो ऐसा होता है कि एक लार्ज कैप होता है, एक मिड मिड कैप होता है। लार्ज कैप मतलब बहुत सारे अच्छे शेयर और मिड कैप मतलब थोड़े स्मॉल छोटी छोटी कंपनियां। तो लार्ज कैप के 10 और मिड कैप के 10 मिलाकर ऐसी कंपनियां बनती है, जहां पर अगर छोटी कंपनियां लॉस भी खाए तो बड़ी कंपनियां उसको कवर करती हैं, और छोटी कंपनियां जो मिड कैप होती है उनका भरोसा नहीं कर सकते कब दस रुपये हज़ार रुपये बन जाए, तो इसका ये फ़ायदा है, इसलिए स्मार्ट बीटा कहते हैं। इसका ग्रो बहुत जल्दी होता है, बहुत अच्छा भी हो सकता है, ठीक है। अब ग्लोबल, ग्लोबल में दोस्तों अब होता है कि आप बाहर बाहर कंट्रियाँ जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, उनका शेयर तो आप नहीं खरीद सकते, लेकिन ग्लोबल में आप जब खरीदते हैं तो उनका शेयर आप यहाँ इंडिया से बैठे खरीद सकते हैं।
अब आपको ये बात समझ आ गई। अब हम तुरंत आते हैं, देखो अब मैं आपको एक बताता हूँ, देखो एक फार्मा बीस, ये फार्मा बीस का देखो ये, ये बहुत अच्छा अभी के लिए मेरे ख्याल से बहुत अच्छा एक आपको दे सकता है रिटर्न, और बहुत अच्छा इक्कीस रुपये का बाय है। अगर आप चाहे, या आप, मैं, मेरी ओपिनियन है, आप इस सलाह को समझे पहले अपनी तरफ से फिर परचेज़ करें, तो आप अच्छा ले सकते हैं फार्मा बीस एक लंबे समय के लिए, एक साल के लिए, तो आपको अच्छा प्रॉफिट दे सकता है मेरे ओपिनियन से। और एक शेयर और है, आ, मैं बताना चाहूँगा आप, आपको, ये भी अच्छा शेयर है, अगर आप चाहे तो आप खरीद सकते हो। देखो ये शेयर भी बहुत अच्छा है ऑटो I T, क्योंकि ऑटो I T में गाड़ी का हमेशा डिमांड हो, आने वाले कल में गाड़ियों का डिमांड बहुत बढ़ने वाला है, चाहे टायर हो चाहे बहुत सारी चीज़ है। देखो सर ग्राफ हमेशा बढ़ रहा है, तो मैं बता रहा हूँ ऑटो I T बहुत अच्छा, अगर चाहते हो परचेस करना तो फार्मा बीस और ऑटो I I T F, क्योंकि इनके दाम भी कम है और आप आसानी से खरीद सकते हो, ठीक है। अब मैं कुछ खास चीज़ आपको दिखाना चाह रहा था, जो मैं दिखाता हूँ आपको। जब कोई जिसका मान लो जैसे ये है, देखो इसका दाम नौ सौ एक रुपये हो गया है। अब ये सेंसेक्स फिफ्टी, मैं अगर देखो यहाँ पर इसका देखो यहाँ फिफ्टी फिफ्टी हो गया है, यहाँ पर रिस्क ज़्यादा है, यहाँ पर अगर है कोई तो ये ज़्यादा परचेज मत करना, थोड़ा रिस्क में आता है। या बाय तो कर लेते हो लेकिन सेल करने में बहुत बड़ी कंडीशन ख़राब हो सकती है। तो ऐसे जिसका दाम बहुत हाई है और ओवर वैल्यूड है उसको मत लो। ओवर वैल्यूड, ये ओवर वैल्यूड हो गया है, इसको तो कभी परचेज मत करना वरना तुम भारी नुकसान में चले जाओगे। ये ओवर वैल्यूड हो गया है, ठीक ना। तो यहाँ से निकलने की कोशिश करो, ऐसे शेयर को कभी बाय, ऐसे etf को कभी बाय मत करना, मैं खास करके बोल रहा हूँ, ठीक है। अब इसके बाद जो मैंने आपको दो शेयर बताया, अब आपको स्क्रीन में या ऊपर मेरे दिखाई दे रहा होगा, दो शेयर दिखाई दे रहे होंगे, जरूर आप चाहे तो बाय कर सकते हैं। दूसरी चीज़ मैं बोलना चाहता हूँ कि जब ओवर वैल्यूड होगा, तो मैंने दिखाया आपको ओवर वैल्यूड, तो बाय मत करना, क्योंकि ओवर वैल्यूड क्या होता है, देखो ओवर वैल्यू क्या होता है, ज़्यादा महंगे जाने के बाद ये ओवर, देखो ये ओवर वैल्यू हो गया है। अब ये क्या होगा कि आप लोग ना तो इसमें बहुत दिक्कतें आ सकती हैं, हो सकता है ये नीचे ड्रम कर जाए पूरा अच्छे तरीके से, तो इस बात का ध्यान रखना होगा आपको, ठीक है। तो etf कम दाम का हो, अच्छा हो, और जो आने वाले कल में उसका डिमांड हो, उस पर ज़रूर बाय करें आप, ठीक ना। etf भी एक म्यूचुअल फंड है। और देखो सबसे पहले देखो मैं जब से बाय दबाता हूँ, जब मैं इसे बाय करूँगा तो क्या आ रहा है नीचे देखो वन टाइम एस I P आ रहा है। हम क्या वन टाइम में करेंगे तो हम जितना मन करे उतना शेयर खरीद सकते हैं, ठीक है। अगर हम एस I P में करें इसको, अगर एस I P में करते हैं, एस I P देखो एस I P, तो हम एक क्वान्टिटी मान लो दस डाल दिया, दस क्वांटिटी सेलेक्ट डाल दिया, मंथली मंथली करना है, वीकली करना है, ये अपने आप कट कट के पैसा उसमें जाने लगेगा आपके प्रोफाइल से, जब आपके प्रोफाइल में अमाउंट होगा, ठीक है। अब देखो, अब एक चीज़ और मैं ये चीज़ दिखाता हूँ, देखो जो पैसा आपका कहाँ कहाँ लगा है ये भी etf में दिखा रहा है। देखो ये etf में पैसा कहाँ कहाँ लगा है, देखो etf में पैसा कहाँ कहाँ लगा है। मैं अगर यहाँ जाऊँ, ये देखो हम देख पा रहे हैं कहाँ कहाँ पैसा लगा है। और ये ग्राफ में भी आप देख सकते हो स्टॉक वेट वेटेज, यहाँ पर भी आप देख सकते हो क्या है कंडीशन, क्या कितना कितना शेयर किस किस में लगा हुआ है। तो आप जान जाओगे, देखो ये सब बड़े लार्ज कैप टाइप के शेयर हैं, ये बहुत ज़्यादा जल्दी नुकसान जाने वाले नहीं है, तो ये आगे वाले चल में आपको प्रॉफिट देंगे etf में। तो etf का ये फ़ायदा होता है। तो etf पे जब आप निवेश करते हो तो लो रिस्क होता है कंपेयर टू इक्विटी, ठीक है। और लो रिस्क क्यों होता है? क्योंकि जब आप 50 कंपनियों को खरीद रहे हैं दस रुपये देके, तो पचासों कंपनियां लॉस में नहीं जाएंगी, पाँच दस कंपनियां लॉस में जाएंगी, तीस कंपनियां तो प्रॉफिट में होंगी जो आपके पोर्टफोलियो को मैनेज करेंगी। इसलिए etf लो रिस्क कहलाता है, ठीक है, बात समझो, ठीक है। तो अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल मैंने आपको etf की पूरी जानकारी दे दी। अगर आप स्टॉक मार्केट में और जानकारी चाहते हैं, निवेश करना चाहते हैं या किसी चीज़ से परेशान, तो मुझे कमेंट भी कर सकते हो। और लास्ट में ये बोलूँगा कि मैं अपने चैनल पर अभी कुछ ट्रेडिंग के नए तरीके लगा लाने वाला हूँ, जहाँ पर आप शॉर्ट टर्म में अच्छा रिटर्न निकाल पाओगे।